छत्तीसगढ़ चार जिलों की नई भर्ती, अलग अलग विभागों की यह भर्ती है। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिए। सबसे पहले जिला की बात करें तो धमतरी जिला शासकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान यानी आईटीआई से भर्ती विज्ञापन 4 नवंबर 2022 को जारी किया गया था और कार्यरत नियमित प्रशिक्षण अधिकारी या संवेदन प्रशिक्षित अधिकारी मेहमान प्रवक्ता को छोड़कर शेष रिक्त पदों की यह भर्ती है। और आप लोग अगर आवेदन देना चाहते हैं तो 25/11/2022 तक आवेदन दे सकते हैं। पाँच बजे तक स्वयं उपस्थित या पंजीकृत स्पीड पोस्ट के माध्यम से औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान कुरुद जिला धमतरी में पोस्ट कर सकते हैं या स्वयं उपस्थित हो सकते हैं। उसी प्रकार क्या-क्या पोस्टों की यह भर्ती है तो देख सकते हैं, मैकेनिकल डीजल, ड्राफ्ट्समैन सिविल और workshop calculation and engineering drawing और विद्युत कार तो चार पोस्ट निकाली गई है यहाँ से। और शैक्षणिक योग्यता क्या रहेगी? शैक्षणिक योग्यता सभी का सेम ही रहेगा। जैसे बात करते हैं दसवीं पास होना ही चाहिए और जिस भी ट्रेड के लिए आप लोग आवेदन देना चाहते हैं, जैसे विद्युत कार या मैकेनिकल डीजल, इसका डिप्लोमा होना चाहिए, तभी आप लोग आवेदन दे सकते हैं, अन्यथा नहीं दे सकते। तो ये सब देखने के बाद ही आप लोग आवेदन दे सकते हैं। अब सैलरी की बात करें तो प्रति घंटे के हिसाब से एक सौ पच्चीस रुपये है। तो अधिकतम एक दिन में जो कि पाँच घंटे दिए जाएंगे तो लगभग तेरह हज़ार के आसपास सैलरी रहेगा। और आवेदक जो कि छत्तीसगढ़ के मूल निवासी ही आवेदक कर सकते हैं, अन्य राज्य के बिल्कुल नहीं कर सकते। तो उम्र की बात करें तो 18 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए अगर आप लोग आवेदन देना चाहते हैं तो। और पता भेजने का आप लोग को पहले भी बता चुके हैं। और ये रहा आवेदन का फॉर्मेट। अधिक जानकारी के लिए आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट को चेकआउट ज़रूर करें। दूसरी भर्ती है, ये भी धमतरी जिला से है। सह अध्यक्ष WCDC, यह जल ग्रहण प्रकोष्ठ की यह भर्ती है। यहाँ से अगर आप लोग आवेदन देना चाहते हैं इच्छुक अभ्यर्थी तो 28/11/2022 तक आप लोग भेज सकते हैं पते पर। और किन किन पोस्टों की यह भर्ती है तो चलिए चर्चा करते हैं। पहली यहाँ देख सकते हैं तकनीकी विशेषज्ञ अभियांत्रिक एक पोस्ट है यहाँ से, और प्रबंधन विशेषज्ञ एक पोस्ट है जिला स्तर। उसी के बाद तीसरा है WDT सदस्य, ये है एक पोस्ट, इसका भी निकाली गई है और सैलरी सत्ताईस हज़ार सात सौ चालीस और तकनीकी विशेषज्ञ और प्रबंधन विशेषज्ञ इसके लिए उनचास हज़ार सैलरी रखी गई है। अगर आप लोग स्नातक पास हैं, साथ ही साथ सिविल इंजीनियरिंग आपके पास मतलब कोर्स किए हैं तो डिप्लोमा है तो बिल्कुल आप लोग आवेदन दे सकते हैं। अब मेरिट सूची किसके आधार पर बनाई जाएगी? अनुभव के आधार पर और आपकी जो भी कंप्यूटर प्रशिक्षित लिए जाएंगे और शैक्षणिक योग्यता के आधार पर आपकी जो भी है चयन की प्रक्रिया बनाई जाएगी। तो ध्यानपूर्वक देखिएगा और देख सकते हैं यहाँ मिस्टेक हो गया है शायद, तो 25/11/2022 तक कार्यकालीन के समय वहाँ 28 आप लोग को देखने को मिल रहा था, तो कुछ मिस्टेक ही हो गया होगा। तो 25 कर ही लेकर चलें आप लोग, तो 25/11/2022 तक कार्यकालीन के समय आप लोग भेज सकते हैं। और आयु की गणना 1 जनवरी 2022 से की जाएगी, 18 से 40 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। अधिक जानकारी के लिए W W dot Dhamtari dot going पर चेकआउट जरूर करें। और ये रहा आवेदन का फॉर्मेट, कुछ इस प्रकार से है, तो फिलअप कीजिए और भेज दीजिए। तीसरी भर्ती है सरगुजा जिला से शिक्षा विभाग स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालयों की यह भर्ती है। तो लगभग अलग-अलग जिलों की यह भर्ती निकाली जा रही है, सभी जिलों में यह भर्ती निकाली जा रही है जहां-जहां खाली है। और जैसे विद्यालय की बात करते हैं, बतौली, लखनपुर, लुंड्रा, मैनपाट, उदयपुर, अंबिकापुर, सीतापुर, इन तमाम अलग-अलग विद्यालयों की यह भर्ती है। और अलग-अलग विद्यालयों की अलग-अलग पोस्ट रखी जाती है, जैसे व्याख्याता, शिक्षक और अलग-अलग विषयों की यह भर्ती है। और अंग्रेजी माध्यम से सभी भर्ती निकाली गई है। तो अगर आप लोग स्नातक स्नातकोत्तर पास हैं तो बिल्कुल आप लोग आवेदन दे सकते हैं। तो बतौली से देख सकते हैं आप लोग, यहाँ से टोटल 3 पोस्ट निकाली गई है। गणित और जीव विज्ञान विषयों की यह भर्ती है और सैलरी ठीक ही ठाक है, पच्चीस हज़ार से अड़तीस हज़ार तक सभी का लगभग सेम टू सेम वही रहेगी सैलरी। और लखनपुर से भी 3 पोस्ट निकाली गई है। उसी प्रकार लुंड्रा, लुंड्रा से भी देख सकते हैं आप लोग 4 पोस्ट निकाली गई है। और मैनपाट से टोटल यहाँ से थोड़ी सी बड़ी भर्ती है कह सकते हैं आप लोग।
यहाँ से आठ पोस्ट है और उदयपुर से केवल दो पोस्ट है और अंबिकापुर से एक पोस्ट है और सीतापुर से एक पोस्ट है। तो पदों की संख्या बढ़ाई भी जा सकती है और घटाई भी जा सकती है। और आयु की गणना आप लोग देख सकते हैं एक जुलाई 2022 से की जाएगी। 21 से 35 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए और उम्र भी छूट दिए जाते हैं, तो ध्यानपूर्वक देखिए। अब किस आधार पर जो कि चयन की प्रक्रिया बनाई जाएगी देख सकते हैं आप लोग। शैक्षणिक योग्यता और अनुभव और आपकी जो भी साक्षरता के आधार पर बनाई जाएगी। सभी का लगभग सेम टू सेम वही प्रोसेस रहेगा। बारहवीं स्नातक स्नातकोत्तर में कितना कितना अंक पाए हैं उसी के आधार पर बनाई जाती है। और देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से रहेगा। शैक्षणिक योग्यता, डेमो जो भी अनुभव कह सकते हैं और साक्षरता के अंक में टोटल सौ अंक का रहेगा। तो ध्यानपूर्वक देखिएगा और आप लोग स्वयं उपस्थित होकर ही आवेदन करें, क्योंकि वक्र इंटरव्यू के माध्यम से लिए जा रहे हैं। तो शेड्यूल पूरी जारी कर दिए गए हैं, तो ध्यानपूर्वक अगर भर रहे हैं तो ध्यानपूर्वक वीडियो को देखिए और डिस्क्रिप्शन चेकआउट जरूर करें कौन-कौन से पोस्ट की यह भर्ती निकाली जा रही है। और एक और नई भर्ती जो कि सरगुजा जिला से ही है और आदिवासी विकास जो कि यहाँ देख सकते हैं विज्ञापन चौदह ग्यारह दो हज़ार बाईस को जारी किया गया था। क्षेत्रीय कार्यकर्ता पंद्रह हज़ार सैलरी, एक पोस्ट नौ माह के लिए और अनुभाग स्तर की यह भर्ती निकाली गई है। तो पच्चीस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक आप लोग पंजीकृत या वक्र इंटरव्यू के माध्यम से लिए जा रहे हैं, तो आप लोग स्वयं जाइए और आवेदन दीजिए। अधिक जानकारी के लिए W W Surajpur Surguja dot N I C in पर चेकआउट जरूर करें। तो साक्षरता के माध्यम से जो भी है प्रक्रिया बनाई जाएगी। तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से भर्ती है। जिला परियोजना समन्वय और क्षेत्रीय कार्यकर्ता फील्ड वर्क, तो अट्ठारह हज़ार एक है, एक है पंद्रह हज़ार, एक एक पोस्ट यहाँ से है और नौ माह के लिए जो कि मंगाए जा रहे हैं। तो अगर आप लोग आवेदन देना चाहते हैं तो बिल्कुल दे सकते हैं। आयु की गणना एक जुलाई दो हज़ार बाईस से की जाएगी, अट्ठारह वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। तो अगर आप लोग आवेदन देना चाहते हैं तो बिल्कुल दीजिए। और आवेदन का फॉर्मेट कुछ इस प्रकार से रहने वाला है।
नेक्स्ट भर्ती है यह कबीरधाम से चिकित्सा विभाग की यह भर्ती है। विज्ञापन 13 सितंबर 2022 को जारी किया गया था और अभी तक अगर आप लोग अगर इंटरेस्टेड हैं वक्र इंटरव्यू के माध्यम से लिए जाते हैं तो प्रति सोमवार को यह शासकीय अवकाश से अतिरिक्त को छोड़कर, मतलब सोमवार को अगर छुट्टी पर जाता है उस दिन को छोड़कर 11 बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक जो भी है पंजीयन के समय रखी जाती है। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ से टोटल पाँच पोस्ट, पोस्टों की है भर्ती है, विशेषज्ञों की टोटल यह भर्ती है। तो पहले भी इसके बारे में चर्चा कर चुकी हैं। तो 18 जो कि न्यूनतम आयु है 1 जनवरी 2022 से गणना की जाएगी, 70 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो वक्र इंटरव्यू में क्या क्या लेकर जाना है तो ध्यानपूर्वक देख लीजिए। 10वीं 12वीं स्नातक जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट है वो सब लेकर जाइए। शैक्षणिक योग्यता और अनुभव और साक्षरता के आधार पर आप की जो भी चयन की प्रक्रिया ये सब बनाई जाएगी। ये रहा आवेदन का फॉर्मेट। अगर आप लोग आवेदन देना चाहते हैं तो बिल्कुल दे सकते हैं। अब है फिर वहीं से भर्ती निकल कर आ रही है। ये भी शासकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान यानी आईटीआई से भर्ती है, कवर्धा से निकल कर आ रही है और विज्ञापन सात ग्यारह दो हज़ार बाईस को जारी किया गया था और आप लोग आवेदन दे सकते हैं तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस यानी तीस नवंबर 2022 तक आप लोग आवेदन दे सकते हैं। पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से आवेदन जो कि जमा कर सकते हैं। और कुछ इस प्रकार से रहेगी पोस्ट विद्युत कार। और टोटल बात करें तो एक ही पोस्ट है और पता भेजने का यही है, शासकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान कवर्धा। और शैक्षणिक योग्यता 10वीं पास हैं। साथ ही साथ जिस भी ट्रेड के लिए आप लोग आवेदन देना चाहते हैं यानी विद्युत कार का डिप्लोमा होना चाहिए तभी आप लोग दे सकते हैं। और सैलरी देख सकते हैं आप लोग, वही रहेगी, पहले भी मैंने मेंशन किया था आईटीआई वाला। तो प्रति घंटा पच्चीस एक सौ पच्चीस रुपये और अधिकतम पाँच घंटे दिए जाएंगे। तेरह हज़ार के आसपास सैलरी बनने वाली है। तो अगर आप लोग आवेदन देना चाहते हैं तो बिल्कुल दीजिए। और ये रहा आवेदन का फॉर्मेट। तो मेहमान प्रवक्ता के लिए यह भर्ती निकाली जा रही है।
और ये भी कबीरधाम जिला से भर्ती है। तो आयुर्वेदिक अधिकारी जिला कबीरधाम से भर्ती है। तो टोटल एक पोस्ट है, योगा सहायक पुरुष के लिए है भर्ती निकाली गई है। तो पुरुष हैं तो बिल्कुल आवेदन दे सकते हैं। 30 नवंबर 2022 तक यह आमंत्रित किए जा रहे हैं। तो संवेदन भर्ती है। सैलरी ठीक ही ठाक है, अट्ठा मतलब आठ हज़ार तक इसकी सैलरी रहेगी। शैक्षणिक योग्यता आठवीं पास है, न्यूनतम आठवीं पास है तो कर सकते हैं। एक जनवरी 2022 से आयु की गणना की जाएगी। 18 से 40 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो अगर आप लोग आवेदन देना चाहते हैं तो 30 नवंबर 2022 तक स्पीड पोस्ट या पंजीकृत डाक या कुरियर के माध्यम से आप लोग पते पर भेज सकते हैं। किसी अन्य माध्यम से यह स्वीकृत नहीं किए जाएंगे। तो अगर आप लोग आवेदन देना चाहते हैं तो जल्द से जल्द भेज सकते हैं। ये रहा आवेदन का फॉर्मेट और अधिक जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट चेकआउट जरूर करें और पीडीएफ के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स या Telegram को ज़रूर ज्वाइन करें। अब है नेक्स्ट भर्ती जो कि बस्तर से, बस्तर जिला से भर्ती है। तो 30 नवंबर 2022 तक आप लोग आवेदन दे सकते हैं। लोक सेवा ऑपरेटर के लिए छः पोस्ट की यह भर्ती निकाली गई है। तो अगर आप लोग आवेदन देना चाहते हैं तो बिल्कुल दे सकते हैं। बारहवीं पास, साथ ही साथ कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए, तभी आप लोग आवेदन दे सकते हैं। शैक्षणिक योग्यता और आपकी अनुभव के आधार पर जो भी है चयन की प्रक्रिया बनाई जाएगी। तो केवल छः पोस्ट निकाली गई है और देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से रहेगी। और आपको जो कि अगर आप लोग का चयन की हो जाती है तो लोक सेवा ऑपरेटर के लिए आपको पाँच हज़ार रुपये प्रतिभूति जमा करनी होगी। और स्पीड पोस्ट या पंजीकृत डाक के माध्यम से आप लोग भेज सकते हैं। तीस नवंबर 2022 तक आप लोग भेज सकते हैं। और नीचे आप लोग को दिखा देते हैं आवेदन का फॉर्मेट है कुछ इस प्रकार से है। तो लास्ट भर्ती के बारे में बात करते हैं। तो ये अगर आप लोग आवेदन देना चाहते हैं तो बिल्कुल दे सकते हैं। पंद्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस से पाँच बारह दो हज़ार बाईस तक दो हज़ार रुपये जो कि आवेदन शुल्क रखी गई है और आप लोग स्पीड पोस्ट के माध्यम से देख सकते हैं, भेज सकते हैं कार्यकालीन के समय। और यह बोली जो कि लगी है तो कुछ इस प्रकार से है। अगर आप लोग भाग लेना चाहते हैं, दुकानों की यह बोली लगी है तो दे सक ले सकते हैं। और दो ईयर के लिए है, बस्तर ज़िले में लगाई गई है। तो अगर आप लोग आवेदन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और पचास पाँच पचास हज़ार आपकी सॉरी पचास हज़ार आपकी अमानत राशि के रूप में जमा करनी होगी। तो कुछ इस प्रकार से जानकारी है, तो ध्यानपूर्वक देखिए और आवेदन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अगर वहीं के निवासी हैं तो कर सकते हैं।